सब्सक्राइब कीजिए LEARNINGPHARMACY चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट फार्मेसी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे human anatomy and physiology chapter 9.4, जिसमें हम डिस्कस करेंगे Spinal Cord के बारे में, Spinal Cord के डिफरेंट फंक्शंस, Reflexes, इसकी डेफिनेशन और किस तरह से हम अपनी Spinal Cord को हेल्दी रख सकते हैं, सारे ही पॉइंट डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो एंड तक बने रहें हमारे साथ इस वीडियो में। सो देखिए क्या होती है Spinal Cord. अगर हम देखें Spinal Cord क्या होती है, देखिए एक तरह की हमारी नर्व होती है जो कि कनेक्ट करती है हमारे ब्रेन को हमारे lower back से। ये हमारा ब्रेन है, यहाँ आप देख रहे हैं, ये होती है देखिए lower back, तो इसको कनेक्ट करने का काम करती है Spinal Cord. दूसरा पॉइंट में दिया गया है देखिए Spinal Cord जो है वो सारे ही नर्व इंपल्स कैरी करती है, ब्रेन से सारी इन्फॉर्मेशन जो है बॉडी के अलग अलग पार्ट्स तक ले जाती है एंड वाइसी वर्सा बॉडी के अलग अलग पार्ट्स की सारी इन्फॉर्मेशन और sensations जो है वो ब्रेन तक ले जाती है। जब आप किसी चीज़ को टच करते हैं, किसी गर्म चीज़ को, तो आप जल्दी से उस पर से हाथ हटा लेते हैं, क्योंकि ये जो ये सिग्नल होता है बर्न सिग्नल कि आपका हाथ जल रहा है, ये सिग्नल जो है ये ब्रेन तक पहुंचता है और फिर जल्दी से आपके इस वाले पार्ट तक पहुंचता है जहां पर आपका हाथ जल रहा है। तो ये सारे काम sensations के काम करता है Spinal Cord ब्रेन की मदद से। फिर इसमें पॉइंट बताया गया देखिए ये जो इस ये नर्व इम्पल्स ट्रांसमिशन की वजह से ही आपको फील होती है अपनी बॉडी में अलग अलग सेंसेशन, आप अपनी बॉडी को मूव करवा पाते हैं, ये सारा ही काम करती है। देखिए Spinal Cord और ब्रेन आपस में कोऑर्डिनेट करके ये सारा ही काम करते हैं आपकी बॉडी का। अब देखिए बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है किस दो चीज़ों में, spinal cord and vertebral column में। Vertebral column को देखिए अलग-अलग नाम से जाना जाता है, इसको आप स्पाइन के नाम से जानते हैं, लोग बोलते हैं कि अपनी स्पाइन को हमें स्ट्रेट रखना चाहिए, इसको हम बैकबोन के नाम से भी जानते हैं। ये तीनों ही सेम चीज़ है, vertebral column, spine and backbone. तो स्पाइ और स्पाइनल, बहुत सारे बच्चे जो है वो कंफ्यूज होते हैं इसमें और Spinal Cord में। तो देखिए Spinal Cord क्या होती है, आप ये वाला स्ट्रक्चर देख रहे हैं। देखिए Spinal Cord क्या होती है, देखिए बैंड होता है, बैंड होता है मतलब मिलके बना होता है, टिश्यू से, नर्व से और सेल से मिलके बना होता है। जबकि जो हमारी बैकबोन होती है, अगर हम सिंपल भाषा में बैकबोन बहुत बच्चे जानते हैं, इसको मेडिकल लैंग्वेज में vertebral column कहा जाता है, स्पाइन कहा जाता है। ये जो vertebral column हमारी बैकबोन होती है, ये लेयर होती है, बोन्स की लेयर होती है। देखिए ये बोनी पार्ट होता है, जबकि Spinal Cord जो है वो नर्व्स का पार्ट होता है, सेल्स एंड टिश्यूज होते हैं। आप कह सकते हैं कि वो सॉफ्ट पार्ट होता है और जो हमारा vertebral column हमारा स्पाइन होता है होता है। और ये जो स्पाइन होता है ये कवर करता है देखिए Spinal Cord को, एक तरह से प्रोटेक्टिव लेयर का काम करता है Spinal Cord की। तो आई होप आपको डिफरेंस समझ में आया होगा Spinal Cord में एंड स्पाइन में, जिसको हम vertebral column भी कहते हैं।
ना देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्या पर्पस है हमारी Spinal Cord का, क्यों इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है Spinal Cord हमारी बॉडी में। सो, सबसे इंपॉर्टेंट पर्पस है, देखिए आपकी बॉडी के जितनी भी मूवमेंट्स होते हैं, आप चलते हैं, आप दौड़ते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, जो भी चीज़ें आप करते हैं, सारी ही मूवमेंट कंट्रोल की जाती हैं Spinal Cord. Spinal Cord और ब्रेन आपस में कोऑर्डिनेट करके सारे मूवमेंट कंट्रोल करते हैं आपकी बॉडी की। और क्या है देखिए आपकी बॉडी के जितने भी इनवॉलेंट्री फंक्शंस हैं, इनवॉलेंट्री फंक्शंस जिन पे आपका कंट्रोल नहीं है, जो अपने आप ही हो रहे हैं, जैसे ब्रीदिंग, heartbeat का चलना, बाउल मूवमेंट्स का होना, सब हमारा स्टमक क्लीन होना, ये सारी ही चीज़ें जो है, होती हैं ये कंट्रोल की जाती हैं Spinal Cord के द्वारा। हमें पता भी नहीं चलता बट हमारी बॉडी में ये सारे काम हो रहे होते हैं क्योंकि Spinal Cord और ब्रेन आपस में कोऑर्डिनेट करके ये सारे ही काम करवा रहे होते हैं। देखिए फिर दूसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है Spinal Cord का, देखिए रिपोर्ट करते हैं सेंसेस टू your brain. जितनी भी सेंसेशंस होती हैं, जो भी आपको फील करते हैं, देखिए इतने सारे लेवल पे नर्व्स जो है हमारी बॉडी में सर्कुलेट होती हैं, ये सारी नर्व्स जो हैं देखिए ये Spinal Cord से मिल जुड़ी होती हैं। Spinal Cord के थ्रू सारे ही सिग्नल जो है वो ब्रेन तक जाते हैं। इस तरह से देखिए बॉडी में आपके काम हो रहा होता है, तो सारे ही सिग्नल जो है उनको सेंसेशन, उनको रिकॉर्ड करने का काम होता है Spinal Cord का। इसकी वजह से क्या होता है आपकी बॉडी में आपको प्रेशर और पेन फील होता है। अगर आपको कहीं पर चोट लग जाती है तो आपको पेन फील होता है क्योंकि Spinal Cord ने सिग्नल पहुंचाया है आपको। एंड प्रेशर, जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपको प्रेशर फील होता है, जब आप कोई डम्बल्स को लिफ्ट करते हैं या कोई वेट ट्रेनिंग करते हैं, प्रेशर फील जब आपको फील होता है, इसका मतलब ये सारा ही सेंसेशन जो है, ये सारा ही रिकॉर्डिंग्स जो हैं ये Spinal Cord के थ्रू पहुंचती है आपके ब्रेन तक और फिर ही आपको ये सारी सेंसेशंस फील होती हैं। नो थर्ड पर्पस होता है देखिए Spinal Cord का बहुत इंपॉर्टेंट, मैनेज करता है हमारे बॉडी के सारे Reflexes. अभी हमने बताया था कि अगर आप किसी गर्म चीज़ को छूते हैं जल्दी से हाथ हटा लेते हैं क्योंकि आपके ब्रेन तक सिग्नल पहुंचता है। अगर आप किसी नुकीली चीज़ पे पैर रखते हैं तो अपना पैर जल्दी से हटा लेते हैं क्योंकि ये सारी सेंसेशंस जो हैं ये ब्रेन तक पहुंचाई जा रही हैं Spinal Cord के थ्रू। बट देखिए एक ऐसा रिफ्लेक्स होता है जिसको हम कहते हैं पेटलर रिफ्लेक्स। ये ऐसा रिफ्लेक्स होता है जहाँ पर ब्रेन इन्वॉल्व नहीं होता है, इनवॉलेंट्री मूवमेंट का ये रिफ्लेक्स होता है। इस तरह का देखिए डिवाइस से ये बेसिकली डॉक्टर करते हैं सेंसेशंस को फील करने के लिए, जो पैरालिसिस वाले पेशेंट्स होते हैं उनमें भी किया जाता है ये। तो इस तरह के डिवाइस से अगर यहाँ पर देखिए टैप किया जाता है, किसी भी पर्सन को अगर टैप किया जाता है तो उसका पैर जो है देखिए ऐसे ऊपर उठ जाता है, बिना उसको पता भी नहीं चलता कि ऐसा क्यों हो रहा है, बट एक तरह का रिफ्लेक्स है जहाँ पर ब्रेन इन्वॉल्व नहीं है। मोस्टली Reflexes में ब्रेन इन्वॉल्व होता है, इसमें इन्वॉल्व नहीं है। तो इस तरह के रिफ्लेक्स को हम कहते हैं पेटलर रिफ्लेक्स।
ना अगर हम बात करें कितने मेन पार्ट्स होते हैं Spinal Cord के, तो बेसिकली फोर मेन पार्ट्स होते हैं Spinal Cord के। यहाँ आप देख रहे हैं कौन से फोर मेन पार्ट है। देखिए सर्वाइकल होता है सबसे पहला पार्ट, सर्वाइकल यहाँ की होती है, ये देखिए नेक वाला पार्ट जो होता है उसको सर्वाइकल कहा जाता है। देन फिर होता है थोरैकिक, ये पूरा ही पार्ट आप देख रहे हैं थोरैकिक, जो कि चेस्ट का पार्ट होता है, आपकी चेस्ट इन्वॉल्व होते हैं यहाँ पर। फिर होता है देखिए लुम्बर रीजन, लुम्बर होता है हमारा lower back, एंड लास्ट में होता है देखिए सैक्रल है। तो ये मेन पार्ट्स होते हैं, चार मेन पार्ट्स होते हैं Spinal Cord के। ना देखिए बात करेंगे कौन कौन से टिश्यूज एंड फ्लूइड्स मिलके बनाते हैं Spinal Cord को। तो देखिए जैसे ब्रेन की कवरिंग होती है जो कि ब्रेन को कवर करके रखती है आउट, इसी तरह से Spinal Cord की भी आउटर कवरिंग होती है जिनको मेनिंग्स कहा जाता है। कौन थ्री बेसिक मेनिंग्स होती हैं, थ्री बेसिक आउटर कवरिंग्स होती हैं Spinal Cord की। यहाँ आप देख रहे हैं Spinal Cord है। सबसे आउटर लेयर जो होती है उसको हम कहते हैं ड्यूरा मैटर। ड्यूरा मैटर क्या होता है, देखिए यहाँ पर बताया गया आउटर लेयर होती है जो कि प्रोटेक्ट करती है Spinal Cord को फ्रॉम आउटर इंजरीज। जो भी बाहर की बाहर से शॉक्स लगते हैं उसको प्रोटेक्ट करने का काम होता है ड्यूरा मैटर का। फिर होता है देखिए ये मिडल लेयर होती है एरेकोनॉइड मैटर। एरेकोनॉइड मैटर जो है epidural space and sub arachnoid space के बीच में प्रेजेंट होती है। यहाँ होता है देखिए एपिड्यूरल स्पेस और यहाँ होता है सब एरेकोनॉइड स्पेस, तो इसके बीच में प्रेजेंट होती है एरेकोनॉइड मैटर प्रेजेंट होता है। देन लास्ट होते हैं पाया मैटर। पाया मैटर जो है देखिए इनर मोस्ट कवरिंग होती है, ये जो है ये बेसिक लेयर होती है जो कि कवर करके रखती है Spinal Cord को, सबसे क्लोज में यही प्रेजेंट होती है, यही वाली लेयर। तो ये तीन लेयर्स होती हैं देखिए Spinal Cord की। देखिए देखते हैं क्या डिफरेंस होता है एपिड्यूरल एंड एरेकोनॉइड स्पेस में। तो देखिए एपिड्यूरल स्पेस प्रेजेंट होता है between dura mater and arachnoid mater के बीच में। ये जो स्पेस प्रेजेंट है इसको हम कहते हैं एपिड्यूरल स्पेस, और ये यहाँ पर ये सब एरेकोनॉइड स्पेस प्रेजेंट होता है between arachnoid mater and pia mater के बीच में। जो ये स्पेस होता है इसको हम कहते हैं सब एरेकोनॉइड स्पेस। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है इन दोनों ही स्पेस के बीच में। एपिड्यूरल एडमिनिस्ट्रेशन की जाती है। देखिए जो एपिड्यूरल स्पेस यहाँ हमने अभी डिस्कस किया था, ये होता है देखिए एपिड्यूरल स्पेस जहाँ पर ये एपिड्यूरल एडमिनिस्ट्रेशन किया जाती है। ये क्या होता है देखिए साइट होती है एपिड्यूरल इंजेक्शन की। एपिड्यूरल इंजेक्शन इस तरह के इंजेक्शन होते हैं जो कि प्रेग्नेंट लेडीज़ को दिए जाते हैं जब बेबी बर्थ के टाइम पे, ताकि उनको कॉन्ट्रैक्शन का पेन ना हो, ना पेन सेंसेशन जो है उसकी थोड़ी देर के लिए ब्लॉक हो जाए। तो इस तरह से एपिड्यूरल इंजेक्शन दिया ही। अगर हम बात करें सब एरेकोनॉइड स्पेस की, तो ये ऐसा स्पेस होता है जहाँ पर सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड फ्लो होता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं, देखिए अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो ये होता है सब एरेकोनॉइड स्पेस और इसमें फ्लो होता है हमारा सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है इन दोनों के बीच में।
तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कौन कौन सी नर्व प्रेजेंट होती है हमारी Spinal Cord में। तो इन्हीं नर्व्स की वजह से देखिए बॉडी में अलग अलग sensations आपको महसूस होते हैं। वन बाय वन डिस्कस करेंगे हम इनके बारे में। सर्वाइकल होते हैं, देखिए एट पेयर होते हैं सर्वाइकल नर्व्स के। एट पेयर मतलब देखिए एक यहाँ और एक यहाँ, ये दोनों मिला के एक पेयर बनता है। तो इसी तरह से आठ पेयर प्रेजेंट होते हैं। ये बेसिकली इन शॉर्ट आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और सारे ही एक एक करके ये पढ़ सकते हैं कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं। बट इन फेस पे और हेड, तो यहाँ नेक, फेस और हेड की जितनी भी sensations होती हैं वो इन क्रेनियल नर्व्स की वजह से हमें महसूस होती हैं। फिर होती है देखिए थोरैकिक नर्व्स, तो इनके ट्वेल्व पेयर्स प्रेजेंट होते हैं। येलो पार्ट से आप देख रहे हैं ये बेसिकली कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं, हमारे चेस्ट के पार्ट पे, हमारे अपर बैक और एब्डोमेन। तो यहाँ की सारी सेंसेशन हमें थोरैकिक नर्व्स के थ्रू होती है। देन फिर आते हैं ल्यूम्बार, फाइव पेयर होते हैं ल्यूम्बार के, प्रेजेंट होते हैं हमारे ये lower back में, हमारे लेग्स और हमारे फीट्स की जितनी भी सेंसेशन होती हैं वो हमें इन ल्यूम्बार नर्व्स की वजह से होती हैं। फिर आता है लास्ट में फाइव सैक्रल, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये सैक्रल रीजन होता है। तो जितनी भी हमारी पेल्विक रीजन की जितनी भी sensations होती हैं, lower back की जितनी भी sensations होती हैं, वो कंट्रोल करता है सैक्रल नर्व्स हमारी। तो ये सारी नर्व्स होती हैं हमारे देखिए Spinal Cords की। ना देखिए अगर हम बात करें कि Spinal Cord की क्या लोकेशन है, कहाँ प्रेजेंट होती है और क्या लेंथ है, तो देखिए इस तरह का क्वेश्चन जो है बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं, तो ये भी हम कवर करेंगे। लोकेशन में देखिए Spinal Cord स्टार्ट होती है, बिगिन होती है at the end of medulla oblongata. Medulla oblongata brain stem का लास्ट पार्ट होता है, तो यहाँ से ये एक्सटेंड होती है और कहाँ तक जाती है, हमारे lower back तक। देखिए यहाँ से पूरी एक्सटेंड होकर lower back तक जाती है और देखिए lower back पे जाते जाते एक तरह का कोन फॉर्मेशन ये करती है Spinal Cord, और इस कोन को कह, कहा जाता है कोनस मेडुलरिस। देन अगर हम बात करें लेंथ की तो कितनी होती है, देखिए एडल्ट्स में जो मोस्ट ऑफ द एडल्ट्स में Spinal Cord जो है वो अट्ठारह इंचेस तक होती है। अगर सेंटीमीटर में बात करें तो पैंतालीस सेंटीमीटर लॉन्ग होती है Spinal Cord. नाउ देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है किस तरह से हम अपने Spinal Cord को हेल्दी रखें। तो इसका सबसे पहला जो जवाब है जो सभी को पता होगा, खाते हैं तो हमारी Spinal Cord जो है वो हेल्दी रहती है। दूसरा जो है इंपॉर्टेंट देखिए एक्सरसाइज करनी चाहिए। एक्सरसाइज अगर हम करते हैं तो Spinal Cord जो है वो स्ट्रेच होती है और उसमें स्ट्रेंथ आने आती है समय के साथ साथ, तो अच्छे से एक्सरसाइज करनी चाहिए। फिर थर्ड और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है देखिए प्रैक्टिस गुड पॉस्चर। अच्छे से जब भी आप सिटिंग पोजिशन पर बैठें तो अपने आप को इस तरह से स्ट्रेट रखने की कोशिश करें। इस तरह से बेंड अगर हम, हम होते हैं तो हमारी Spinal Cord भी बेंड होती है और समय के साथ साथ देखिए बहुत सारे लोगों का बॉडी पॉस्चर ही बन जाता है इस तरह का, तो अच्छे से आपका पॉस्चर पोजीशन होना चाहिए।
और क्या पॉइंट्स हैं देखिए, क्विट स्मोकिंग, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए। स्मोकिंग का बहुत ही गलत प्रभाव पड़ता है हमारी बॉडी के सारे ही ऑर्गेन्स पे और इसमें Spinal Cord भी इंक्लूडेड है, तो स्मोकिंग को क्विट करना है। अच्छे से स्लीप लेनी है, अच्छा पॉस्चर होना चाहिए। जब आप सोएं तो अच्छे से सोएं आप, आपकी बॉडी के सारे पार्ट जो है वो रिलैक्स महसूस करें जब आप सो रहे हों, इस तरह से आपको सोना चाहिए। अल्कोहल को लिमिट करना चाहिए, कम से कम अल्कोहल कंजप्शन करना चाहिए। और लास्ट है देखिए, वॉक करना है आपको और ब्रेक लेना है। अगर आप पढ़ाई भी कर रहे हैं बहुत देर तक बैठना है और फिर पढ़ने बैठना है कि हम अपनी Spinal Cord को हेल्दी रख सकते हैं बहुत लंबे समय तक। ना देखिए क्वेश्चन है आपके लिए, आंसर देना है आपको इसका हमें कमेंट सेक्शन में। तो पूछे आपसे, देखिए एक एपिड्यूरल स्पेस जो है वो कहाँ प्रेजेंट होता है, किन दो लेयर्स के बीच में प्रेजेंट होता है, dura mater and arachnoid mater के बीच में, arachnoid mater and pia mater, dura mater and pia mater या नन ऑफ द अबव। तो आंसर दीजिए इसका हमें कमेंट सेक्शन में। So thanks for watching. Next video में हम कवर करेंगे human anatomy and physiology chapter 9.5, जिसमें हम देखेंगे name and functions of cranial nerves. तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया होगा, उस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है तो नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं। ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों LEARNINGPHARMACY.IN पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।